हेलो एवरीवन, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का इस Topper Talk के नए वीडियो में, क्योंकि हम मिलने वाले हैं आपके BHU BA LLB के टॉपर से, जिनका अ, 2022 में आया था 600 में पूरे के पूरे 574। तो दोस्तों सोच सकते हैं कि इन्होंने किस प्रकार से पढ़ाई किया होगा, किस तरह से तैयारी किया होगा, अपने आप को कैसे कैद करके रखा होगा, जिन्होंने आज ऐ- ऐसे मतलब कि रैंक पाए। तो चलिए इनसे जानते हैं कि इन्होंने कैसे कैसे तैयारी किया, कैसे किस चीज़ों को इग्नोर करना चाहिए उसको इग्नोर किया। तो आइए इनके जुबानी इनकी कहानी सुनते हैं। तो सबसे पहले आप बताएंगे कि आपका नाम क्या है, परिचय देंगे।
मेरा नाम नील आर्यन है और मैं उत्तर प्रदेश के मेरठ से आता हूँ और मैंने अपनी ट्वेल्थ क्लास ह्यूमैनिटीज़ स्ट्रीम से करी है और मैंने CUET का एग्ज़ाम BHU के BLLB course में Admission लेने के लिए दिया था।
Thank you. अच्छा, आपके लिए पहला सवाल ये रहेगा कि आपके मन में कैसे ये विचार आया कि हमको BA LLB ही करना है और BHU से ही करना है, ये कैसे विचार आया पहली बार?
देखिए, मेरे पापा एक एडवोकेट हैं और मेरे मन में बचपन से ही ये इच्छा थी कि मैं BLLB course करूँ और BHU जो कि जुडिशरी के लिए बहुत ही अच्छा एक इंस्टीट्यूशन है, इसलिए मैंने B H B H U faculty of law से BLLB करने का निर्णय लिया। इसके लिए मैंने CUET की परीक्षा दी और उसमें अच्छे अंक आने के कारण मुझे इस कोर्स में Admission मिला है।
Thank you. दोस्तों जान अ, समझ सकते हैं कि इनके जो पिताजी हैं वो खुद एडवोकेट है, जिनके माध्यम से इनको पहले से ही विचार में आया कि हमको ये इस लाइन में जाना है। चलिए अच्छा, ये आप बताइए कि इसका सिलेबस क्या है, जो आपके BHU BA LLB entrance होता है, इसका सिलेबस क्या है, पैटर्न क्या है और सीटें कितने हैं, ये सारे चीज़ को लेकर के बहुत सारे बच्चे परेशान रहते हैं।
देखिए, लास्ट ईयर तक जो पेपर होता था वो ब्लैट का पेपर होता था, जो था बनारस लॉ Admission टेस्ट। लेकिन इस साल से CUET यानी सेंट्रल यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट के थ्रू ही Admission हो रहे हैं सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में, और BHU के BLLB course में भी CUET के थ्रू ही Admission हुआ है इस साल। और CUET का जो एग्ज़ाम होता है उसमें तीन पोर्शंस होते हैं। पहला पोर्शन जो है वो इंग्लिश का है, जो कि 200 मार्क्स का होता है और जिसमें से 100 मार्क्स कंसिडर किए जाते हैं, 50%। जो दूसरा पोर्शन है वो लीगल स्टडीज़ का होता है, जो कि ट्वेल्थ का एक सब्जेक्ट है, उसमें 200 मार्क्स का एग्ज़ाम होता है। और जनरल टेस्ट एक जो तीसरा एग्ज़ाम होता है वो 300 मार्क्स का होता है। और अगर मैं सीट्स की बात करूँ तो BHU में टोटल 74 सीट्स हैं, जिसमें से आधी सीट्स जनरल की हैं, बाकी अन्य कैटेगरीज के लिए रिजर्व।
अच्छा, एक और बताइए कि कितने रैंक तक उम्मीद होता है कि मिल जाएंगे? अगर हमारा होता है ना कि एक रैंक इतना कैटेगरी वाइज है, तो कितने तक चांस होता है?
देखिए, अगर मैं जनरल कैटेगरी की बात करूं तो 35 सीट्स हैं, लेकिन कुछ शिफ्ट होने के कारण या कुछ बच्चे जो Admission नहीं लेते हैं तो दस पंद्रह एक्स्ट्रा बच्चों को भी Admission मिल सकता है, ये मैं कहना चाहूँगा।
तो दोस्तों सोच सकते हैं कि जो आपके B H U B A L L B है, इसमें सीटें बहुत ही लिमिटेड है, ज़्यादा सीटें नहीं हैं, जिसमें आप जनरल का भी जान गए और जो अन्य कैटेगरी के हैं वो भी हो। तो आपके लिए एक नेक्स्ट सवाल है कि इसका पूरा सिलेबस देखें तो क्या-क्या चीज़ें पढ़नी चाहिए हमें, सिलेबस में क्या-क्या इंक्लूडेड है आपके B H U B A L L B में?
देखिए, सिलेबस जो है वो जैसे मैंने बताया कि तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। इंग्लिश इंग्लिश जो का जो पेपर आया था वो बहुत ईजी आया था, तो कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसकी जनरल अंडरस्टैंडिंग हो इंग्लिश में वो इंग्लिश का एग्ज़ाम कर सकता है। लेकिन तब भी कुछ बुक्स हैं जो कि CUET की लिए स्पेसिफाइड बुक्स हैं, जैसे कि दृष्टि आई एस या इंग्लिश पेपर जो पढ़ता है, रीड करता है, उसके लिए इंग्लिश का पोर्शन करना काफ़ी ईजी हो जाता है। जो दूसरा पोर्शन है वो लीगल स्टडीज़ का है। लीगल स्टडीज़ पूरी एन सी ई आर टी पे ही बेस्ड थी, तो पूरी कम्प्लीटली एन सी ई आर टी पे बेस्ड होने की वजह से जो लीगल स्टडीज़ है उसके लिए एन सी ई आर टी की बुक में ही आपको प्रेफर करनी चाहिए, क्योंकि उससे पूरा सिलेबस कवर हो जाता है। और तीसरा जो वो है पोर्शन वो जनरल टेस्ट का है। जनरल टेस्ट के लिए न्यूज़पेपर्स वगैरह, क्योंकि करंट अफेयर्स उसमें कवर्ड होते हैं, कोई करंट अफेयर्स की मैगज़ीन जैसे प्रतियोगिता दर्पण मैं रिकमेंड करूँगा। और उसके अतिरिक्त जो रीजनिंग होती है, जैसे आर एस अग्रवाल की एक बुक आती है verbal and non verbal reasoning, तो आप उसको रेफ़र कर सकते हैं।
तो दोस्तों ये रहा आपका सिलेबस कि क्या-क्या चीज़ें आपको पढ़ना होगा अगर B H U B L L B entrance देने का सोच रहे हैं CUET 2023, तो ये देख सकते हैं। अच्छा ये बताइए कि आपका 600 में पाँच सौ चौहत्तर मार्क्स है, तो आप, आप लोग सोच सकते हैं कि इन्होंने कैसे तैयारी किया होगा, कैसे पढ़ाई किया होगा। तो हम ये जानना चाहते हैं कि आपका पढ़ने का क्या तरीका था, क्या स्ट्रेटजी था पढ़ने का, जो इतने 600 में 574 अपने मार्क्स उठाए हैं।
देखिए, मेरे पढ़ने की स्ट्रैटेजी ये थी कि मैं बहुत ही लिमिटेड सोर्स से पढ़ता था, लेकिन मैं रिवाइज़ उसको रेगुलरली करता रहता था। जैसे मैंने इंग्लिश के लिए बताया कि मैं मैंने कोई स्पेसिफिक बहुत ज़्यादा बुक्स रेफ़र नहीं करी, पर एक दो ही मटेरियल है, उसको अगर आप बार बार रिवाइज़ करते रहेंगे तो वो आपको लर्न हो जाएगा, उसी से आप एग्ज़ाम को ईजिली क्रैक कर सकते हैं। मेरा कहना यही है कि आपको बहुत ज़्यादा मटेरियल के पीछे नहीं भागना चाहिए और लिमिटेड मटेरियल से ही स्पेसिफिक तैयारी आपको करनी चाहिए।
लेकिन आपका ये जानना चाह रहे हैं कि मतलब कि कैसे तैयारी करते थे, कहने का मतलब कि क्या टाइम देते थे, क्या आपकी टाइमिंग थी, कैसे कैसे उसी मैनेज करते थे घर का, खुद का, जो भी चीज़ें हैं घर पे रहने के बाद तो बहुत सारे चीज़ें को देखना पड़ता है, फेस करना पड़ता है, तो आप कैसे उसको फेस किए?
देखिए, घर में रहने के बाद स्कूल भी होता था, तो स्कूल के अलावा टाइम निकालना पड़ता था तीन चार घंटे का CUET की प्रिपरेशन के लिए। तो मैं रात के समय पढ़ाई करना पसंद करता था और घर के अलावा बहुत सारी चीज़ें ऐसे हैं जो मैनेज करनी पड़ती हैं, तो टाइम मैनेजमेंट सीखना बहुत ज़रूरी है।
और मैं यही कहूँगा कि मैंने जो बुक्स हैं उनको रीड किया और उनको समझा। उसके बाद मैं खुद के भी नोट्स बनाता था और ख़ुद के नोट्स बनाने के बाद उनको रिवाइज़ करता था ताकि जो बुक है, जो ऑलरेडी कंसाइज है, वो थोड़ी और कंसाइज फॉर्म में हो जाए, जिसकी वजह से मैं एग्ज़ाम में उन नोट्स को जल्दी देख के रिवाइज़ कर सकूँ।
तो दोस्तों ये इनका रहा स्ट्रेटजी पढ़ने का कि इन्होंने कैसे कैसे नोट्स बनाए, कैसे क्या चीज़ें किया, जिसके माध्यम से आज परिणाम सामने हैं। अगला सवाल ये है कि बहुत सारे बच्चे ये भी पूछते हैं कि कौन सा बुक बेहतर रहेगा हमें एंट्रेंस के लिए। CUET 2023 दे रहे हैं तो हमें कौन सा बुक बेहतर होगा? 2022 CUET था तो हो सकता है कि वही बेनिफिट पीछे भी आए, तो आपके अनुसार?
देखिए, मेरा मानना ये है कि आने वाले समय में जैसे कंपटीशन टफ हो रहा है तो पेपर और ज़्यादा टफ हो, होने की संभावना है। तो मैं जैसे मैंने बताया कि इंग्लिश के लिए इस बार पेपर ईजी था, लेकिन अगर पेपर थोड़ा टफ होता है तो जो मैंने दृष्टि आई की जैसे बुक बताई है, आप उसको रेफ़र कर सकते हैं। और जो लीगल स्टडीज़ है उसके लिए मैं एन सी आर टी ही रेफ़र करूँगा और R S Agarwal verbal and non verbal reasoning for general test and newspapers for current affairs and current affairs magazine.
तो दोस्तों ये आपका बुक रहा, न्यूज़पेपर जो भी चीज़ें हैं कि क्या क्या आपको पढ़ने होंगे। एक और लास्ट कड़ी में एक लास्ट सवाल आपके लिए ये रहेगा कि जो बच्चे अभी तैयारी कर रहे हैं तो किस प्रकार से तैयारी करें ताकि उनका Admission 2023 में CUET अगर देते हैं BLLB का, उनका Admission हो जाए, किस स्ट्रेटजी से?
देखिए, मेरा ये मानना है कि लीगल स्टडीज़ जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होगा तो उसकी स्पेसिफिक तैयारी करनी चाहिए और अगर हो सके तो ट्वेल्थ में लीगल स्टडीज़ ऑप्शनल उन्हें लेना चाहिए। इसके अलावा CUET की तैयारी के लिए डेडिकेटेड टाइम उनके पास होना चाहिए जो कि स्कूल की पढ़ाई के अतिरिक्त हो। इसके अलावा मैं ये कहना चाहूँगा कि इसका आंसर ये रहेगा कि जैसे मैंने अपनी स्ट्रैटेजी बताई कि उन्हें न्यूज़पेपर डेली रीड करना चाहिए और स्कूल की पढ़ाई के अलावा CUET की प्रिपरेशन के लिए भी अलग से टाइम उन्हें निकालना चाहिए। उसके अलावा जो सिलेबस है, जो बुक्स हैं, उसके अलावा प्रैक्टिस जनरल टेस्ट में बहुत इंपॉर्टेंट है। और जैसे मैंने बताया कि मैं रात के समय पढ़ना प्रेफर करता था, लेकिन अगर जो स्टूडेंट्स हैं, अगर उनका टाइमिंग नहीं मैच करता है, वो दिन के समय पढ़ना चाहें तो दिन के समय भी पढ़ सकते हैं, लेकिन बहुत ही डेडिकेशन से उन्हें अलग से CUET के लिए टाइम निकालना होगा और ताकि क्योंकि कंपटीशन बहुत टफ होता जा रहा है। मैं यही मैं कहना चाहूँगा और।
सबसे पहले थैंक यू जिन्होंने CUET 2022 में 600 में पाँच सौ सॉरी पाँच सौ चौहत्तर मार्क्स उठाया है। तो दोस्तों आप लोग सोच सकते हैं कि इन्होंने किस प्रकार से पढ़ाई किया होगा। आई होप कि यह वीडियो आपको बहुत ही हेल्पफुल होगा, बहुत कुछ इस वीडियो से आपको सीखने को मिलेगा। हो सकता है कि इस वीडियो से आप लोग सीख करके अगले बार इनसे मिलने का भी मौका मिले। ठीक है, बाकी हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।